हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Samrat education में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को bsc_agriculture_6th_semester के एक विषय farming system precision farming and sustainable agriculture का पाँच मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन कराने वाला हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोग के एग्जाम के लिए। इसके बाद मैं पाँच से छः क्वेश्चन सिर्फ और करवाऊंगा इस सब्जेक्ट का, उसके बाद आप लोगों को ये सब्जेक्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप लोगों का है, बहुफसली क्रॉप खेती या मल्टीपल क्रॉपिंग को परिभाषित कीजिए, ठीक है। इसके लाभ और लिमिटेशन को बताइए, ठीक है। इसका क्या लाभ और क्या सीमा उसको बताना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से आप लोगों को समझाएंगे। बस आप लोग से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं। मल्टीपल क्रॉपिंग को हिंदी में बहुफसली खेती कहा जाता है, ठीक है। बहुफसली खेती क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें एक ही साथ एक ही क्षेत्र में दो या दो से अधिक फसल को उगाया जाता है, ठीक है। एक ही खेत रहेगा, एक ही खेत में एक ही साथ, ठीक है, उसमें एक से अधिक फसलों को, मतलब दो या दो से अधिक फसलों को उगाया जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं मल्टी क्रॉपिंग, ठीक भैया। एक वर्ष के भीतर की बात है यह। तो बहुफसली खेती का मतलब है कि एक ही खेत में एक साथ एक से ज़्यादा फसल उगाना, ठीक है। बहुफसली खेती का मतलब क्या भैया, एक ही खेत में एक साथ एक से अधिक फसलों को उगाना। यह पारंपरिक खेती का ही एक तरीका है जिसमें किसान अपनी ज़मीन का अधिकतम उपयोग करता है और कई तरह के फसलों को पैदा करता है, ठीक है। या बोल सकते हैं एक निश्चित क्षेत्र में दो या दो से अधिक फसलों को बोने की प्रक्रिया को ही मल्टी क्रॉपिंग बोला जाता है, ठीक है। ये जो होता है मल्टी क्रॉपिंग, यह भी दो प्रकार का होता है, ठीक है। मल्टी क्रॉपिंग जो होता है यह भी दो प्रकार का होता है, तो हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे आगे तो बताएंगे। तो बस इतना जान लीजिए कि मल्टी क्रॉपिंग होता है क्या। मल्टी क्रॉपिंग वह प्रक्रिया होती है जिसमें किसी एक निश्चित क्षेत्र पर निश्चित समय में दो या दो से अधिक फसलों को उगाया जाता है, ठीक है, एक वर्ष के भीतर बोल सकते हैं। अगला है इसका फायदा, बहुफसली खेती का फायदा क्या है, तो ज़्यादा पैदावार, ठीक है। तो एक ही ज़मीन में कई तरह की फसलें पैदा करके किसान अपनी आय को बढ़ा सकता है। अगला है मिट्टी की उर्वरता, तो अलग अलग तथा अलग अलग तरह की फसलें मिट्टी से अलग अलग पोषक तत्व ले रही हैं, ठीक है। अलग अलग तरह की जो फसलें होती हैं वह मिट्टी से अलग अलग तरह की पोषक तत्व लेती हैं, इससे मिट्टी की उर्वरता भी बनी रहती है। अगला है खरपतवार और कीटों का नियंत्रण। इससे खरपतवार और कीटों का नियंत्रण भी होता है भाई। जब कई तरह की फसलें एक ही साथ उगाई जाती हैं उससे किस किसका कौन सा खरपतवार है और मतलब वह उसकी अपेक्षा कम होता है, ठीक है। तो कई तरह की फसलें एक साथ उगाने से खरपतवार और कीटों का प्रकोप जो होता है वो कम होता है, ठीक है। अब मान लीजिए आपने क्या किया, अपने गेहूँ और सरसों को, गेहूँ और सरसों को एक साथ बो लिया, जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए चना या सरसों को एक साथ बो लिया, ठीक है। चना या सरसों जब एक साथ बोएँगे तो जो चने वाले कीट हैं वह सरसों, उसमें उनको समझ में नहीं आएगा भाई इसमें तो सरसों की बुआई हुई है, ठीक है। और जो सरसों वाले हैं वो सोचेंगे चना की हुई है, तो इससे थोड़ा कन्फ्यूज हो जाते हैं। इस वजह से क्या होता है कि जो रोग होते हैं और कीट होते हैं वह अपनी रुचि के पौधे पर अपना प्रकोप बहुत ही कम दिखा पाते हैं, ठीक है भैया। हमारा देखिए थोड़ा सा समझा नहीं इसकी से थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ठीक है। तो अगला है जलवायु परिवर्तन से सुरक्षा। अगर किसी एक फसल को नुकसान होता है तो दूसरी फसल किसान को नुकसान को कम करती है, ठीक है। अब मान लीजिए कोई, मान लीजिए क्या हुआ ठंडी के समय भाई आपका जो चना है उस वो ख़राब हो गया, उसमें डिजीज लग गया, वो ख़राब हो गया, तो वहाँ पे आप लोगों का जो सरसों है वह क्या करेगा, आपकी जो नुकसान होने वाली है उसकी क्षमता को कम करेगा। जहाँ पे आप लोगों को सौ रुपये का नुकसान होने वाला है वहाँ पे आप लोगों का सिर्फ पचास रुपये का ही नुकसान होगा, मतलब सत्तर रुपये का ही नुकसान होगा। इस प्रकार से थोड़ा सा कम कर देगा, ठीक है। अगला है पर्यावरण के लिए अच्छा। तो बहुफसली जो होता है, मल्टीपल क्रॉपिंग जो होता है, यह पर्यावरण के लिए भी उपयोगी होता है, अनुकूल होता है। इससे मिट्टी का कटाव कम होता है और जैव विविधता बढ़ती है, ठीक है। आगे देखते हैं भैया इसकी सीमा क्या क्या है। तो इसकी कुछ सीमाएँ हैं, मतलब लिमिटेशन। तो पहला है ज़्यादा मेहनत। तो बहुफसली खेती में एकल फसली खेती की तुलना में ज़्यादा मेहनत लगती है। जिसमें एक फसल खेती की जाती है उसकी तुलना में बहुफसली खेती में मेहनत ज़्यादा लगती है। अगला विशेषज्ञता की आवश्यकता, किसान को कई तरह की फसलों के बारे में जानकारी होना चाहिए, ठीक है। अब किस फसल को एक साथ मिला के बोना इसकी भी तो जानकारी होनी चाहिए। अब ऐसा तो नहीं कि दो तीन फसल को एक ही साथ मिला के बो दें भाई, तो दिक्कत हो जाएगा ना। अगला बाज़ार की समस्या। तो सभी फसलों का बाज़ार मिलना ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। सभी फसलों का बाज़ार में मिलना ज़रूरी नहीं है, मतलब कुछ फसल होती है जो बाज़ार में नहीं मिलती है, कहने का मतलब है। जलवायु की समस्या, तो कुछ फसलें विशेष तरह की जलवायु में ही अच्छी होती है, कुछ फसल जो विशेष तरह की जलवायु में ही अच्छी होती है। सरल शब्दों में कहें तो बहुफसली खेती एक ऐसी तकनीक है जिसमें किसान एक ही खेत में एक ही वर्ष के भीतर कई तरह की फसलों को उगाता है, जिससे उन्हें ज़्यादा फायदा होता है, पर्यावरण भी सुरक्षित रहता है। यह जो होता है दो प्रकार का होता है, ठीक है। यह जो होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है मिश्रित फसल, एक होता है अंतरा फसल, ठीक है। मतलब मिक्स्ड क्रॉपिंग और मिक्स्ड फार्मिंग और इंट्रा क्रॉपिंग, ठीक है। Mixed cropping, intra intra cropping. Mixed cropping क्या होता है भाई? मिक्स्ड क्रॉपिंग वह क्रॉपिंग होता है जिसमें बीज, जो बीज होते हैं उनको एक ही साथ मिलाकर क्या किया जाता है, बो दिया जाता है, ठीक है। लेकिन जो इंट्रा क्रॉपिंग होता है इसमें एक खेत में एक निश्चित पंक्ति होती है, एक निश्चित पैटर्न होता है जिसमें दो या दो से अधिक फसलों की खेती की जाती है, ठीक है। तो अभी आगे एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैंने लिया हुआ है, बस इतना जान लीजिए कि दो प्रकार का होता है, एक होता है मिक्स्ड क्रॉपिंग, होता है इंटर क्रॉपिंग, ठीक है। आगे देखते हैं अगली क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है, उम्मीद करते समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है मिक्स्ड क्रॉपिंग और इंटर क्रॉपिंग को परिभाषित कीजिए और अंतर बताइए, ठीक है। मिश्रित खेती और अंतर्वर्ती खेती में क्या अंतर है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यही दोनों जो हैं, यही दोनों मल्टीपल क्रॉपिंग के प्रकार भी हैं, ठीक है। मल्टी क्रॉपिंग के ये प्रकार है, मिक्स्ड क्रॉपिंग और इंटर क्रॉपिंग। तो मिश्रित खेती और अंतर्वर्ती फसल दोनों ही खेती की ऐसी विधियाँ जिनमें एक ही खेत में एक साथ कई तरह की फसलें उगाई जाती हैं। सबसे पहले यदि आप लोग मल्टीपल क्रॉपिंग नहीं जानेंगे तो इसको समझ नहीं पाएंगे, इसलिए मल्टीपल क्रॉपिंग यह जान लीजिए। मल्टीपल मतलब भाई मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पे कई सारे चॉइस करने के लिए ऑप्शन होते हैं, वहाँ से आपको एक ऑप्शन चुनना होता है। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, दो या दो से अधिक फसलों को एक ही साथ एक ही वर्ष के भीतर एक ही क्षेत्र पर उगाना है, ठीक है। तो मिश्रित खेती और अंतर्वर्ती फसल दोनों ही खेती की एक विधि है जिसमें एक ही खेत में कई तरह की फसलों को उगाई जाती है। हालांकि इन दोनों के बीच कुछ महत्वपूर्ण अंतर भी होते हैं। सबसे पहले देखेंगे मिश्रित खेती क्या होता है। तो मिश्रित खेती, मिश्रित फसली में या मिश्रित खेती में एक ही खेत में कई तरह की फसलें बिना किसी विशेष पैटर्न या व्यवस्था को उगाई जाती हैं, ठीक है। जब किसी एक ही खेत में कई फसलें बिना किसी पैटर्न या व्यवस्था के उगाई जाती हैं तो उसको बोला जाता है मिक्स्ड क्रॉपिंग, ठीक है भैया। इसमें बिना किसी व्यवस्था के ही कई तरह की फसलों को उगा दिया गया है, जैसे गेहूं, चना और सरसों को एक साथ मिलाकर किसी खास क्रम में बो दिया जाता है, ठीक है। गेहूं, चना और सरसों को एक ही साथ मिला करके बो दिया जाता है। अब अगला है अंतर्वर्ती फसल। तो इंटरक्रॉपिंग में फसलों में भी एक अंतर्वर्ती फसल में भी एक ही खेत में कई तरह की फसलें उगाई जाती हैं, लेकिन इन्हें एक विशेष पैटर्न या व्यवस्था में बोया जाता है, ठीक है। लाइन में बोया जाएगा, किसी एक विशेष व्यवस्था होगी, एक पैटर्न होगा, उस पैटर्न के हिसाब से बोया जाएगा। लेकिन मिश्रित क्रॉपिंग तीनों मिला के छींट देंगे, बस हो गया। अगला उदाहरण, मक्का और लोबिया को एक साथ पंक्ति में बोना, जहाँ मक्का की एक पंक्ति के बाद लोबिया की एक पंक्ति, ठीक है। एक पंक्ति मक्के की, एक पंक्ति लोबिया की, एक कहाँ पे क्लिक हो गया, एक पंक्ति मक्के को की, एक पंक्ति लोबिया को गई, फिर मक्के को गई, फिर लोबिया को गई। यहाँ पर क्या किया जा रहा है भैया, यहाँ पर एक निश्चित क्रम में बोया जा रहा है, एक निश्चित पैटर्न में बोया जा रहा है, व्यवस्था से बोया जा रहा है। लेकिन जो मिश्रित क्रॉपिंग होता है, ठीक है, उसमें भाई ये क्षेत्र है, इसमें जल्दी जल्दी मतलब सब छींट दिया जाएगा, तीनों मिला के बस हो गया। तो यही था, इसमें अंतर देख लेते हैं, विशेषता मिश्रित फसली और अंतरफसली। तो जो फसलों का क्रम होता है वह मिश्रित फसल में कोई क्रम नहीं होता और अंतर्वर्ती में फसल में एक विशेष क्रम होता है, ठीक है। इसका लाभ होता है मिट्टी की उर्वरता बढ़ाता है और खरपतवार का नियंत्रण करता है। यह मिट्टी की उर्वरता बढ़ाता है, खरपतवार का नियंत्रण करता है और कीट नियंत्रण पैदावार भी बढ़ाता है, ठीक है। जब भाई एक क्रम से बोएंगे तो कीट का नियंत्रण तो करेगा ही, पैदावार भी बढ़ाएगा। अब कीट का नियंत्रण क्यों करेगा, क्योंकि कई तरह के दो या दो से अधिक तरह की फसलों को बोया गया है, इसलिए कीट का नियंत्रण भी होगा।
गेहूँ, चना, सरसों भाई तीनों को एक साथ मिलाकर बुआई की जाती है। मटर और लोबिया और गेहूँ और मटर इनको अंतर्वर्ती फसल में लिया जा सकता है, ठीक है। तो यह दोनों में अंतर था। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया कि मिक्स्ड क्रॉपिंग क्या होता है, इंटर क्रॉपिंग और मिक्स्ड क्रॉपिंग में अंतर बताइए, ठीक है। मैंने बहुत छोटा छोटा आंसर लिया है और उम्मीद करते हैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे समझ में आ रहा होगा। कोई दिक्कत होगा कहीं पर तो आप लोग बताइएगा भाई, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में फंसेंगे और यही सब आंसर छापना है आप लोग को। अगला क्वेश्चन है Cropping System को परिभाषित कीजिए, ठीक है। Cropping System के मूल सिद्धांतों तथा लाभ का वर्णन कीजिए, ठीक है। Cropping System को परिभाषित करना है तो Cropping System क्या होता है उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो बोल सकते हैं कि फसल पद्धति का फार्म उपलब्ध संसाधन तकनीकी के साथ संबंध कोई Farming System बोला जाता है या फसल प्रणाली बोला जाता है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। फसल प्रणाली का मतलब है किसान अपनी ज़मीन पर किस तरह से फसल उगाता है। यह एक योजना होती है जिसमें किसान तय करता है कि वे कौन सी फसल उगाएंगे, कब उगाएंगे और किस क्रम में उगाएंगे, ठीक है। देखिए मैं थोड़ा समझाने के लिए इस लैंग्वेज में लिया हूँ, ये डेफिनेशन नहीं है इसका, बात पहले समझ लीजिए, मैं सिर्फ समझाने के लिए ऐसा लिखा हूँ। देखिए जो मिश्र सॉरी फसल प्रणाली होता है, Cropping System होता है, इसमें जो किसान होता है वह अपनी ज़मीन पर किस तरह से फसल उगाता है, यह एक योजना होती है, ठीक है, जिसमें किसान तय करता है, वही किसान ही तय करेगा कि वे कौन सी फसल उगाएगा, कब उगाएगा, क्यों उगाएगा, किस क्रम से उगाएगा, ये सब किसान ही निर्धारित करता है। इसको समझ लीजिए फसल प्रणाली बोलते हैं, ठीक है। इसी से थोड़ा सा रिलेटेड होता है Cropping System भी, ठीक है। फसल पद्धति तो किसी निश्चित क्षेत्र में निश्चित समय में बोई गई विभिन्न फसलों की क्षेत्रफल का अनुपात कहलाता है क्या, Cropping pattern. और Cropping System क्या होता है, यदि इतना सब आप लोगों को नहीं लिखना है, सिर्फ एक शब्द में लिखना है तो लिखिएगा फसल पद्धति का फार्म उपलब्ध संसाधनों एवं तकनीकी के साथ संबंध को ही फसल प्रणाली बोला जाता है। उदाहरण के लिए एक किसान अपनी ज़मीन पर पहले गेहूँ उगाता है, फिर चना उगाता है और फिर कपास उगाता है। यह एक तरह की फसल प्रणाली है, ठीक है। पहले क्या किया किसान ने, अपना एक ज़मीन है उस पर पहले गेहूं को उगा लिया, फिर गेहूं खत्म हो गया उस पर चना को उगा लिया, चना खत्म हो गया फिर कपास को उगा लिया। तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पर जो किसान है वह अपने से निर्धारित कर रहा है कि हमें कौन सी फसल बोनी है, तो एक निश्चित क्रम में इसने उगा दिया, ठीक है। तो यही है क्या, यही आप लोगों का है फसल प्रणाली। अगला है फसल प्रणाली का मूल सिद्धांत। तो पहला है फसलों का चयन। किसान जो होता है अपनी ज़मीन की मिट्टी, जलवायु और बाजार की मांग को देखकर फसल को चुनता है। वह अपना अनुमान लगाता है कि भाई आने वाले समय में किस चीज़ का रेट अधिक रहेगा, उस हिसाब से वो अपना अनुमान लगाएगा, तो ये हो गया फसल, फसलों का चयन। अगला है फसलों का क्रम। तो किसान फसलों को इस तरह से लगाता है कि एक फसल दूसरी फसल के लिए मिट्टी को उपजाऊ बनाए, ठीक है। किसान जो होता है फसलों को क्रम से लगाता है और फिर इस क्रम से लगाता है कि फसल, एक फसल जो है दूसरी फसल के लिए मिट्टी को उपजाऊ बनाए। अगला है फसलों का समय। तो किसान फसलों को उचित समय पर बोता है और काटता भी है, ठीक है। किसान जो होता है उचित समय पर फसल की बुआई करता है और कटाई करता है। अगला है फसलों का घनत्व। तो किसान यह भी तय करता है कि एक खेत में कितनी फसलें उगाई जाएंगी, ठीक है। तो सब कुछ जो खेत में होता है सब कुछ किसान निर्धारित करता है। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया, फसल प्रणाली, फसल प्रणाली का मूल सिद्धांत, फसल प्रणाली के लाभ देख लेते हैं भैया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब पांचों। पहला मिट्टी की उर्वरता। हाँ, एक पॉइंट मैं आप लोग को और बता दूं, ये जो मैं अभी पॉइंट बताऊंगा आप लोगों को चार पांच पॉइंट में, जो भी इसमें पूछेगा, जिसका भी लाभ पूछेगा, आप लोग उसके लाभ में इसको डाल दीजिएगा, ठीक है। लाभ यदि पूछ दिया, किसी फसल प्रणाली के लाभ पूछ दिया, ठीक है, Cropping pattern का लाभ पूछ दिया, किसी का भी पूछ दिया, Farming System का लाभ पूछ दिया, ठीक है, मल्टीपल क्रॉपिंग का लाभ पूछ दिया, मिक्स्ड क्रॉपिंग का लाभ पूछ दिया, कृषि वानिकी का लाभ पूछ दिया, स्वदेशी कृषि का लाभ पूछ दिया, किसी का भी लाभ पूछ दिया, तो आप लोग इस पॉइंट को यूज कर लीजिएगा भाई। पहला मिट्टी की उर्वरता। तो अलग अलग फसलें मिट्टी से अलग अलग पोषक तत्व लेती हैं, इससे मिट्टी की उर्वरता बनी रहती है। अगला खरपतवार और कीटों का नियंत्रण। तो कुछ फसलें खरपतवार और कीटों को नियंत्रित करने में मदद करती हैं। अगला है पानी का बेहतर उपयोग। तो फसल प्रणाली से पानी का बेहतर उपयोग होता है। अगला है आय में वृद्धि। तो अच्छी फसल प्रणाली से किसान की आय में वृद्धि होती है। अगला पर्यावरण संरक्षण। तो फसल प्रणाली से मिट्टी का कटाव कम होता है, पर्यावरण भी सुरक्षित रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। तो हम लोगों ने अभी तक देखा तीन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन और भी अच्छा है भाई, स्वदेशी कृषि प्रणाली को बताना है, ठीक है, इंडिजीनियस Farming System, ठीक है। स्वदेशी कृषि प्रणाली को परिभाषित कीजिए, स्वदेशी कृषि प्रणाली के उद्देश्य एवं लाभों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो स्वदेशी कृषि प्रणाली क्या होता है? स्वदेशी कृषि प्रणाली का मतलब है ऐसी खेती करने का तरीका जो हमारे देश की जलवायु, मिट्टी और परंपराओं के अनुसार हो। यह खेती करने का एक प्राचीन तरीका आता है, ठीक है। खेती करने का क्या है, यह एक प्राचीन तरीका है जो हमारे पूर्वजों द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। तो स्वदेशी कृषि प्रणाली जो है ऐसी खेती करने का तरीका है जो हमारे देश की जलवायु, मिट्टी और परंपरा के अनुसार होता है। हमारे हमारे यहाँ की ऐसी जलवायु रहेगी, हम उसके हिसाब से अपना फसल उगाएंगे, जैसी मिट्टी रहेगी उसके अनुसार से अपना फसल उगाएंगे, उस परंपरा को अपनाएंगे, पुराने परंपरा को, तो उसको बोलते हैं स्वदेशी कृषि प्रणाली। तो स्वदेशी कृषि प्रणाली का मतलब है ऐसी खेती करने का तरीका जो हमारे देश की जलवायु, मिट्टी और परंपराओं के अनुसार हो। यह खेती करने का एक प्राचीन तरीका है जो हमारे पूर्वजों द्वारा विकसित किया गया था। और यदि सरल शब्दों में कहें तो यह एक ऐसी खेती है जिसमें हम अपनी ज़मीन और जलवायु के हिसाब से फसल उगाते हैं। हमारी जैसी ज़मीन होती है उस हिसाब से हम लोग फसल उगाते हैं और प्राकृतिक तरीक़ों से खेती को उपजाऊ बनाते हैं। मान लीजिए हमारा जल भरा वाला क्षेत्र है जहाँ पर जल आ जाता है कुछ मात्रा में, तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, धान की खेती कर सकते हैं। जैसे हमारी मिट्टी रहेगी उसके अकॉर्डिंग हम लोग फसल को चूज करेंगे, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं भाई स्वदेशी खेती।
स्वदेशी खेती में पुराने तरीके, जो प्राचीन तरीका है कृषि करने को, उसको अपनाया जाता है। इसमें हम लोग किसी प्रकार के रासायनिक उर्वरकों का, फर्टिलाइजर का, इन सभी का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अगला स्वदेशी प्रणाली का उद्देश्य स्व स्वावलंबन, ठीक है। इसका मतलब होता है आत्मनिर्भरता, ठीक है। स्वावलंबन को बोलते हैं आत्मनिर्भरता। तो आत्मनिर्भरता तो आप लोग समझते होंगे कि आप अपने आप को निर्भर बनाना। तो ये हमारी खाद्य ज़रूरतों को खुद पूरा करता है, ठीक है। हमारी खाद्य जो खाद्य जो ज़रूरतें हैं खाने की, उसको खुद पूरा करता है। मिट्टी की उर्वरता बनाए रखता है और पानी की संरक्षण और जैव विविधता को बढ़ावा देता है। अगला स्वस्थ भोजन, तो रासायनिक खाद और कीटनाशकों के बिना स्वस्थ भोजन पैदा करता है। अगला गाँव का विकास, तो किसानों की आय बढ़ाता है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाता है, ठीक है। तो यह था स्वदेशी कृषि, स्वदेशी कृषि प्रणाली का उद्देश्य। इसका लाभ देखेंगे तो लाभ पहला है इसका मिट्टी की उर्वरता, तो जैविक खादों के इस्तेमाल से मिट्टी की उर्वरता बढ़ती है, ठीक है। अगला पानी का संरक्षण, तो पारंपरिक सिंचाई के तरीके से पानी का कम इस्तेमाल होता है। अगला स्वस्थ फसलें, रासायनिक खाद और कीटनाशकों के बिना उगाई गई फसलें स्वस्थ होती हैं। अगला पर्यावरण संरक्षण, तो जैव विविधता बढ़ता है और प्रदूषण कम होता है। अगला आत्मनिर्भरता, ये हमारी खाद्य ज़रूरतें जो है उसको खुद पूरा करता है। अगला गाँव का विकास, तो किसानों की और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में मजबूती आती है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, आप लोगों को जो मैंने बताया ना लाभ सभी में यूज कीजिएगा, तो वही बात है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कृषि वानिकी क्या है, ठीक है। कृषि वा-, सॉरी, कृषि वानिकी के बारे में बताइए, इसका लाभ और महत्व पर चर्चा कीजिए, ठीक है। इसके क्या लाभ है और क्या महत्व है उस पर चर्चा करना है। तो कृषि वानिकी जो है आप लोग को जैसे कि सुनने में ही पता चल रहा होगा कृषि वानिकी का। कृषि वानिकी एक भूमि उपयोग प्रणाली है जो वृक्षारोपण, फसल उत्पादन, पशुपालन को इस तरह से एकीकृत करती है जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से उप-, अ, अत्यंत उपयुक्त हो, ठीक है। यहाँ से मत देखिए इसको, यहाँ से आगे देखते हैं। कृषि प्रणाली जो है, कृषि वानिकी जो है, एग्रो फॉरेस्ट्री जो है, दो शब्दों से मिलकर बना है, कृषि और वानिकी, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री से मिलने से बना है, ठीक है। अर्थात कृषि वानिकी भूमि उपयोग की वह प्रणाली है जिसमें सुनियोजित ढंग से वृक्षों की खेती की जाती है। इसके अंतर्गत काष्ठ वृक्ष या झाड़ीदार पौधे, बांस के साथ खाद्यान्न फसलों का उत्पादन, चारा उत्पादन के साथ पशुपालन, मछली पालन, मधुमक्खी पालन, रेशम कीट पालन या ला उत्पादन, लाख उत्पादन इत्यादि को अपनाया जाता है, ठीक है। इस तकनीक के अंतर्गत उगाए जाने वाले वृक्ष बहुउद्देशीय दृष्टि से लाभकारी होते हैं। कृषि वानिकी में उगाए जाने वाले वृक्षों से उत्पादन के रूप में उपस्कर लकड़ी, टिम्बर, जलावन, काष्ठ, कोयला, चारा, फल और अन्य कई प्रकार के उत्पाद भी प्राप्त होते हैं। साथ ही कृषक की आय में भी बढ़ोतरी होती है। भाई जब कृषि के साथ साथ, सॉरी, वृक्षारोपण भी करेंगे और खेती भी करेंगे तो हमारा जो वृक्ष वो भी तैयार होगा, उससे भी फल प्राप्त होगा और जो हमने कृषि किया उससे तो हमें प्रॉफिट होगा ही, ठीक है। तो इसीलिए आय में वृद्धि भी होती है। भूमि संरक्षण, मिट्टी की उर्वरता में सुधार होता है, घेराबंदी के लिए आवश्यक होता है, वायु अवरोधी सुरक्षा, पर्यावरण संरक्षण, जलवायु में सुधार इत्यादि भी इसी से संभव है। इस लेख में कृषि वानिकी के विभिन्न पहलुओं के बारे में हम लोग जानेंगे। चलिए देखते हैं इसका महत्व क्या है। तो भारत में कृषि वानिकी के महत्व को सन 1980 के दशक से महसूस किया जाने लगा। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद तथा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा इस क्षेत्र में अनुसंधान को आरंभ किया गया, ठीक है। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा इस क्षेत्र में अनुसंधान आरंभ किया गया। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा कृषि वानिकी पर एक अखिल भारतीय समन्वित अनुसंधान परियोजना चलाई गई और कृषि वानिकी में अनुसंधान कार्य को गति देने के लिए झांसी के उत्तर प्रदेश के झांसी जिले को राष्ट्रीय कृषि अनुवान सॉरी राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया, ठीक है। समझते चलिएगा। राष्ट्रीय वन नीति सन उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ अट्ठासी और राष्ट्रीय कृषि नीति 2000, हरित भारत 2001 टास्क फोर्स, राष्ट्रीय बांस मिशन 2002, राष्ट्रीय कृषक नीति 2007 ने भी कृषि वानिकी को बहुमूल्य समर्थन दिया है। कृषि वानिकी के महत्व को समझते हुए 2014 में भारत सरकार ने रोजगार, उत्पादकता और पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रीय कृषि वानिकी नीति, नेशनल एग्रो फॉरेस्ट्री पॉलिसी लागू की। ऐसा करने वाला भारत विश्व का पहला देश है। भारत की कृषि वानिकी नीति में जिन बातों पर बल दिया गया उनमें सबसे प्रमुख लोगों के प्रति इसकी जागरूकता को बढ़ाना, ठीक है। लोग यदि जागरूक हो जाएंगे तो अपने आप खुद इसके लिए काम करने लगेंगे, ठीक है। तो इसके तहत कुछ बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। कृषि वानिकी के अंतर्गत उगाए जाने वाले वृक्ष स्थानीय रूप से उगने में सक्षम होने चाहिए तथा तीव्र वृद्धि वाला होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप लोग कहीं से नर्सरी से लाएँ ऐसा भी पौधा जो कि वो बढ़ता ही ना हो, ठीक है। यहाँ की जलवायु के अनुकूल होना चाहिए, ठीक है, ताकि उसका आर्थिक जीवन काल शीघ्र पूर्ण हो सके। अगला वृक्षारोपण में यह भी ध्यान रखना आवश्यक है कि प्रकाश भूमि में लगे तब लगे फसलों तक भी सुगमता से पहुँच सके। नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले विशेष रूप से लाभकारी एवं अनुमान के तहत देश की कुल ईंधन लकड़ी आवश्यकताओं का लगभग पचास परसेंट, लघु इमारती लकड़ी कागज का छाछठ परसेंट, उपस्कर की मांग का सत्तर से अस्सी परसेंट, कागज उद्योग के लिए कच्चा माल साठ परसेंट भाग और हरा चारा के लिए दस परसेंट हिस्सा कृषि वानिकी का ही उपलब्ध है। इसी से आप लोग इसके महत्व को समझ सकते हैं भाई कितना महत्व है इसका। तो सब कुछ मिला जुला के महत्व यहीं पर दिया गया है, ऊपर से यहाँ तक तो आप लोगों को सिर्फ डिटेल बताया गया था। तो यहाँ पर क्या है भाई, एक अनुमान के साथ देश की कुल ईंधन लकड़ी आवश्यकताओं का लगभग पचास परसेंट उसमें यूज हो जाता है, ठीक है। लघु मतलब छोटे इमारतों के लिए लकड़ी में छाछठ परसेंट हो जाता है, उपस्कर की मांग में सत्तर से अस्सी परसेंट हो जाता है, कागज़ के कच्चे माल के लिए साठ परसेंट हो जाता है, ठीक है, और दस परसेंट जो होता है हरा चारा के रूप में प्रयोग हो जाता है। यहीं से आप लोग इसके महत्व के पता लगा, महत्व का पता लगा सकते हैं। जनसंख्या इतनी तेज़ी से बढ़ रही भाई तो दिक्कत तो होगा ही, ठीक है।
तो यह था आप लोगों का कृषि वानिकी का, sorry, farming system precision farming sustainable agriculture का पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने बताया। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।